आज मीठे बाबा हमें श्रीमत दे रहे हैं कि मुझ आत्मा को सबसे पहले फुल स्टॉप लगाना है। कोई भी बात हो जाए उस बात में, है ना, किसी भी परिस्थिति में फुल स्टॉप किसे लगाना है? मुझे लगाना है। जो फुल स्टॉप लगाता है, जो स्वयं को परिवर्तन करता है, उसको दुआएं मिलती हैं। स्वयं की भी दुआएं मिलती हैं, जिससे खुशी का अनुभव होता है, और बाबा की भी, ब्राह्मण परिवार की भी दुआएं मिलती हैं। आप देखो, दुनिया में कोई भी परिस्थिति आती है ना, जिसमें एक से अधिक आत्माएं इन्वॉल्व होती हैं, तो उस परिस्थिति में हर एक को ये होता है कि फुल स्टॉप लगाना तो चाहते हैं, लेकिन पहले दूसरा लगाए, है ना। पहले हम फुल स्टॉप नहीं लगाएंगे, पहले दूसरा लगाए। और इसी बात में बात जो है बढ़ती चली जाती है। लेकिन बाबा कहते हैं कि हम बच्चों को ये इनिशिएटिव लेना है, ये जिम्मेवारी उठानी है। कोई भी सिचुएशन में पहले फुल स्टॉप कौन लगाएगा? मैं। क्योंकि जब फुल स्टॉप नहीं लगता है तो क्या होता है? संकल्प चलते चले जाते हैं, और संकल्प जब चलते चले जाते हैं तो वायुमंडल बिगड़ता है, है ना। एक तो मैं आत्मा, मेरा, मेरी मनसा, मेरा सब कुछ किस लिए है? नई सृष्टि के निर्माण के लिए। तो जिस समय हम परिस्थिति में संकल्प चला रहे हैं उस समय, और सिर्फ संकल्प तो नहीं चलते ना, फिर कर्म में भी आता रहता है। कुछ न कुछ बोल ऐसे बोलेंगे, कुछ न कुछ कर्म करेंगे। तो अगर मैं उस समय <coughs> ब्राह्मण होकर ये कर रही हूँ तो ऑब्वियसली मैं विश्व परिवर्तन का कार्य तो उस समय नहीं कर रही। उस समय मैं किसकी सेना में हूँ? रावण की सेना में, है ना। अभी किसके किसके जीवन में ऐसी कोई बात चल रही है जिसमें उनको फुल स्टॉप लगाने की ज़रूरत है? चल रही है वर्तमान कोई ऐसी बात चल रही है जिसमें फुल स्टॉप लगाने की ज़रूरत है? क्योंकि जब फुल स्टॉप नहीं लगाते, संकल्प चलते जाते हैं, कुछ न कुछ कर्म होते हैं, तो फिर उससे एक तो हम अपना संगमयुगी ब्राह्मण का कर्तव्य नहीं कर रहे, और उल्टा रावण की सेना का काम कर रहे हैं। रावण का काम क्या है? वायुमंडल को और बिगाड़ना, शक्तिहीन करना। तो वो रावण का काम हम उस समय कर रहे हैं। तो बाबा हम ये समझाते हैं कि फुल स्टॉप मुझे लगाना है, लेकिन फुल स्टॉप लगाने के लिए दो बातें चाहिए। पहला, आत्मा और बाबा की स्मृति। मैं आत्मा और बाप की स्मृति में हूँ या बात की स्मृति में हूँ? कौन सी स्मृति में हूँ? मेरी बुद्धि में बात चल रही है या ये चल रहा है कि मैं आत्मा हूँ और मेरा बाबा बिंदी है, मैं बिंदी हूँ, तो बिंदी लगाना मेरे लिए कोई मुश्किल बात नहीं, क्योंकि जैसे स्मृति वैसे समर्थी। अब बात तो बिंदी नहीं है ना, बात तो विस्तार की है, तो बात स्मृति में होगी तो बुद्धि विस्तार में जाएगी। लेकिन जब मैं कौन और मैं किसकी संतान हूँ ये स्मृति में रहता तो अपनी शक्ति, अपना गुण याद रहता कि मैं बिंदु रूप हूँ, मेरा बाबा बिंदु रूप है, मेरे लिए कितनी भी कैसी भी बात हो, है ना, बात का साइज मैटर नहीं करता, मैं किसी भी परिस्थिति में फुल स्टॉप लगा सकती हूँ, क्योंकि मैं बिंदी हूँ, मेरा बाबा बिंदी है, तो मेरे लिए फुल स्टॉप लगाना कोई बड़ी बात नहीं। लेकिन जब बात की स्मृति में रहेंगे तो ऑब्वियसली फिर लगेगा इतनी बड़ी बात है, कैसे फुल स्टॉप लगाएं। तो बाबा कहते हैं किस स्मृति में बैठे हो, ये इम्पोर्टेंट है। अब कौन सी स्मृति में रहेंगे? जिस स्मृति का अभ्यास करते होंगे। अगर सारा दिन बुद्धि बाहर भटकती है तो परिस्थिति के समय सोचें कि बस हम अपने बारे में, है ना, मैं आत्मा बिंदु रूप हो जाऊं, नहीं हो सकता। जब इसीलिए बाबा ने दूसरे पॉइंट बताई कि कंट्रोलिंग पावर चाहिए। कंट्रोलिंग पावर कैसे आती है? प्रैक्टिस से, है ना। मन बुद्धि को फुल स्टॉप लगाने की प्रैक्टिस जिसको होगी उसमें कंट्रोलिंग पावर होगी। कोई भी मशीन है, है ना, गाड़ी है, उसको कंट्रोल करना, अच्छी ड्राइव करना कैसे होगा? जब ड्राइव करते होंगे, प्रैक्टिस करते होंगे, तो जब चाहेंगे ब्रेक लगा देंगे। लेकिन अगर प्रैक्टिस नहीं होगी तो लगाना चाहेंगे ब्रेक और होगा एक्सीडेंट।
है ना, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं है। तो बाबा कहते कि क्या मेरी प्रैक्टिस है कि मैं आत्मा बिंदी, मेरा बाबा बिंदी, ऐसे फुल स्टॉप की स्टेज में जाने की मेरी प्रैक्टिस है। अब आप देखो, प्रैक्टिस का बहुत सुंदर नियम है। प्रैक्टिस हमेशा अनुकूल परिस्थितियों में की जाती है, है ना। जब कोई योद्धा होता है तो वो प्रैक्टिस कब करता है? वॉर के बीच में। हाँ, वॉर शुरू हो गई, वो कहेगा मैं प्रैक्टिस करने जा रहा हूँ, ऐसा होता है? नहीं, जब पीस टाइम है तो वो प्रैक्टिस करता है। अब पीस टाइम में वो प्रैक्टिस ना करे, इधर उधर समय वेस्ट करे, कुसंग में पड़े, घूमे फिरे और फिर अचानक वॉर में चला जाए तो क्या होगा? मारा जाएगा। तो ऐसे ही हमें भी देखना है कि बाबा ने हमें प्रैक्टिस करने का समय कौन सा दिया है? सबसे पीसफुल टाइम अमृत वेला। और अमृत वेले में हमें रोज़ फाउंडेशन डालना है। जब परिस्थितियाँ अनुकूल है, मन की धरनी भी शांत है, वायुमंडल भी आसपास शांत है, तब क्या करना है? बिल्कुल बिंदु रूप बन बिंदु बाबा की याद में बैठना है। बिंदु भी गुणों का सिंधु भी, एक में ही सब कुछ समाया है। बुद्धि कहीं भटकती नहीं है। बुद्धि सर्व प्राप्तियों का अनुभव करती है, सर्व रस का अनुभव करती है, लेकिन एक से कोई भटकन नहीं। सारी दुनिया की बातों को फुल स्टॉप लगाकर बस मैं बिंदी और एक बिंदी बाबा में मेरा पूरा संसार। तो जब ये रोज़ अभ्यास करेंगे और जब ये अभ्यास का फाउंडेशन सुबह सुबह डाला और सारे दिन में इस फाउंडेशन के आधार से जब छोटी छोटी बातों में प्रैक्टिस करेंगे, है ना, जैसे ऑफिस के बीच, अब ऑफिस रोज़ जाते हैं, गृहस्थ व्यवहार में रहते हैं, काम काज में रहते हैं, गृहस्थ संभालने में पचासों बातें आती हैं, उन सब के बीच जो परिस्थितियाँ हमारी जानी पहचानी है, उन परिस्थितियों के बीच फिर ट्रैफिक कंट्रोल करेंगे। जब टाइम हुआ, अलार्म बजा, एकदम से आत्मा बन बाबा की याद में बैठ जाए। जब ये बार बार प्रैक्टिस होगी ना, प्रैक्टिस के लिए तो हमें बाबा ने ट्रैफिक कंट्रोल का सिस्टम बना कर दिया है। रात को सोने से पहले बिल्कुल फुल स्टॉप लगाकर सोने जाएं। कितनी भी बातें दिन भर में आई हो, लेकिन उन बातों से किनारा करके बस मैं आत्मा बाबा की याद में सो जाऊं। तो जब ये अभ्यास रोज़ करेंगे तब बड़ी बातें भी जब आएंगी ना, जब बड़ी परिस्थितियाँ आ जाती हैं जिनको हम बड़ी कहते हैं, होती तो कुछ भी नहीं है, होती तो ड्रामा की सीन है, लेकिन जब वो बातें आती हैं तो उस समय पर हम ये अभ्यास जो है इसको अप्लाई कर सकेंगे और एकदम से बिंदी बन बिंदी बाप को याद कर किसी भी बात को फुल स्टॉप लगा सकेंगे और अपना जो चिंतन है, अपने संकल्प, अपने कर्म परिवर्तन कर सकेंगे। संकल्प दोनों तरफ से चल रहे हैं, है ना, कोई भी बात हो रही है दोनों तरफ से हो रही है, ऐसा नहीं कि कोई एक कर रहा है, लेकिन पहले कौन, उस प्रश्न को हल कर कर पहले मैं, पहले मैं फुल स्टॉप लगा दूं, पहले मैं वो जो उल्टा कर्म है जो मैं कहती हूँ उनके करने से हम रिएक्शन में कर रहे हैं वो परिवर्तन कर दो। तो जब ये मैं परिवर्तन पहले मैं इस चीज़ में करेंगे तब जाकर दुआओं के पात्र बनेंगे। तो ये बाबा ने आज हमें बहुत अच्छी गाइडेंस दी है, क्योंकि आप देखो संगम युग में हम बच्चों का एक भी संकल्प, एक भी सेकंड किसी भी दुनियावी बात में नहीं व्यर्थ जाना चाहिए, है ना। हमें ये संगम युग का हर सेकंड, हर संकल्प सफल करना है। तो फुल स्टॉप लगाएंगे तब तो सफल होगा ना। तो पहली बात ये। फिर बाबा आज हमें कहते हैं कि बाबा की श्रीमत पर चलने में ही, है ना, जैसे बाबा का रिगार्ड रखना है। अगर बाबा की मत पर नहीं चलते तो डिसरिगार्ड करते हैं बाबा का, है ना। ऐसा नहीं कि दुनिया में जैसे क्या होता है कि भगवान को मानते हैं, भगवान की मानने का सिस्टम नहीं है। हाँ, भगवान की मानने का सिस्टम है क्या दुनिया में? भगवान की नहीं मानते, भगवान को मानते हैं, है ना। ऐसे ही कई बार सेंटर्स पर भी कोई आते हैं ना तो कहते हैं हम बाबा जी को मानते हैं, है ना। <laughs> ऐसे कहेंगे हम बाबा जी को मानते हैं, तो हम उनको कहते हैं यहाँ बाबा जी को नहीं मानना है, बाबा जी की माननी है। <laughs> तो बाबा की मानने के लिए पहले जानना पड़ेगा कि बाबा कहता क्या है, सुन समझ समझाता क्या है, डायरेक्शन क्या देता है। तो मुरली सुनेंगे, बाबा के डायरेक्शन सुनेंगे, तब डिसाइड करेंगे कि हम बाबा की मानते हैं या नहीं मानते। और बाबा को मानना कुछ नहीं होता है, बाबा की जो मानते हैं वही बाबा को मानते।
है ना। अगर बाबा की श्रीमत पर नहीं चलते तो बाबा कहते कोई रिगार्ड नहीं है। दुनिया में तो क्या है, फूल चढ़ाया, जल चढ़ाया, है ना, भोग लगाया और आरती गाई, कीर्तन किया, तो ये सारी चीज़ें रिगार्ड में जाती, इस प्रकार से रिगार्ड रखते हैं। लेकिन बाबा कहते हैं कि मेरा रिगार्ड तुम्हें ऐसे नहीं रखना है, क्योंकि मेरे तो कोई पाँव नहीं है जो तुम छुओ, कोई शरीर नहीं है जो तुम फूल फल दूध आदि चढ़ाओ, कुछ नहीं है। तो मेरी तो बस एक मत है, मैं आता हूँ तुम्हें श्रीमत सुनाता हूँ। जो श्रीमत पर चलते हैं वो रिगार्ड रखते हैं, और जो श्रीमत पर नहीं चलते वो जैसे डिसरिगार्ड करते हैं। तो मुझे अपने आप से पूछना है कि क्या मैं बाबा का रिगार्ड रखती हूँ? क्योंकि बाबा हमें कहते हैं, मालूम भी है कि मुरली जो है उसमें जो भी मत आती है वो किसने दी? शिव बाबा ने ब्रह्मा मुख से दी। लेकिन और उस मत को सुनते हुए भी अपनी उल्टी मत पर चलते हैं, है ना। तो बाबा कहते हैं अगर ऐसा करें तो फिर ये डिसरिगार्ड होता है। अब विचार करो, आए हुए भगवान का डिसरिगार्ड करेंगे तो क्या गति होगी हमारी, है ना। <laughs> तो बाबा इसीलिए कहते हैं कि मुरली की हर बात को, क्योंकि मुरली कोई साधारण नहीं है, एक एक अक्षर शिव बाबा ने ब्रह्मा मुख से हम बच्चों के लिए मत दी है और उस मत पर मुझे चलना ही है। और बाबा कहते जो ये निश्चय बुद्धि होकर चलते हैं कि मुरली में शिव बाबा ने ब्रह्मा बाप के द्वारा हमें डायरेक्शन दिए हैं और जो टोटल उस पर चलते हैं, बाबा कहते वो ना तो कभी घुटका खाते हैं ना उनका कभी घाटा होता है। बाबा कहते हैं ये मेरी गारंटी है कि श्रीमत पर चलेंगे तो तुम्हारा कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन कब? जब निश्चय बुद्धि होकर चलेंगे। क्योंकि कई बार क्या होता है ना, हम श्रीमत पर चलते तो हैं पर निश्चय बुद्धि होकर नहीं चलते, इसीलिए घुटका भी होता है और फिर अपनी ही जो निश्चय की कमी है उसके कारण सफलता में भी कमी होती है। क्योंकि आप देखो कि श्रीमत पर एक कदम बढ़ाया, जब श्रीमत पर एक कदम बढ़ाएंगे तो क्या होगा? क्या होगा मालूम है? अगले कदम में माया आके खड़ी हो जाएगी।
है ना। सीधा क्या होता है, जैसे ही श्रीमत पर एक कदम बढ़ाया, माया आके खड़ी हो जाएगी। अब माया आकर खड़ी हो गई तो फिर क्या करते हैं, अगला अगला कदम क्या, क्यों, ऐसे तो नहीं होना चाहिए। तो हमारा काम क्या है, निश्चय बुद्धि होकर कदम पर कदम बढ़ाते रहना, माया के साइड सीन्स में ना फंसना। लेकिन अगर निश्चय बुद्धि नहीं है तो फिर माया में फंस जाते हैं, क्या क्यों में पड़ जाते हैं, घुटका खाने लगते हैं, पता नहीं रास्ता ठीक है नहीं है। और जब ऐसे घुटके खाएंगे तो अंत में भी सफलता कैसे होगी, क्योंकि जो एनर्जी है हमारी वो क्या है, सेल्फ डाउट की है। तो जहाँ सेल्फ डाउट होगा वहाँ विजय भी नहीं होगी। लेकिन जो बच्चे निश्चय बुद्धि हैं और निश्चय बुद्धि होकर श्रीमत पर चलते हैं, तो जब श्रीमत पर चलते हैं निश्चय बुद्धि, निश्चय बुद्धि कैसे होते हैं? अब हम बाबा के बन गए तो बन गए, <laughs> जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। <laughs> अब जो भी होता है, है ना, मुझे तो वही करना है जो बाबा ने कहा है, है ना। कई बार ऐसा होता है कि कोई विघ्न आता है तो हमें कोई पूछते हैं कि अभी आप क्या करेंगे, तो हम कहते हैं हमें तो वही आता है ना, जो करना आता है वही करेंगे, <laughs> उसके अलावा तो कुछ आता नहीं ना। जब बाबा के बने तो सारे दरवाजे तो बंद कर दिए, तो जब बंद कर दिए तो फिर यही करना है, यही जीना है, यही मरना है, तो फिर जो भी है उसमें आगे बढ़ते चले जाना है, है ना। कितने भी विघ्न आए, कितना भी कुछ आए, वो बाहर है, अंदर कुछ हलचल नहीं होती। और जब ऐसे होते हैं तो बाबा कहते हैं जर्नी भी बहुत अच्छी होगी, कोई घुटका नहीं, कोई कन्फ्यूजन नहीं, कोई कॉन्फिडेंस की कमी नहीं, पूरा निश्चय बुद्धि होकर स्मूथ चलेंगे। बाहर विघ्न आएंगे, यात्रा बाहर से विघ्नों वाली होगी, लेकिन अंदर यात्रा बहुत स्मूथ होगी। और फिर जब मंजिल पर पहुंचेंगे तो बाबा कहते हैं तब भी पता चलेगा कि मेरा कोई नुकसान नहीं हुआ, मेरा सिर्फ कल्याण ही कल्याण हुआ। तो बाबा कहते हैं ये मेरी गारंटी है, उल्टे को भी सुलटा कर देंगे बाबा, लेकिन उनके लिए जो निश्चय बुद्धि है। मुझे याद है हम एक बार जानकी दादी जी की एक क्लास अटेंड कर रहे थे मधुबन में, तो दादी जी को ना कोई पूछ रहे थे कि आपके जो आदि के अनुभव कैसे रहे, जब आप बाबा के पास आए तो किस तरह की स्ट्रगल्स थी, किस तरह के पेपर आए, क्या-क्या विघ्न आए। तो दादी ना उसमें सिर्फ बाबा के साथ जो सुख की बातें थी वो सुनाती जाती है ना। बाबा से ऐसे मिलन मनाया, ऐसे दृष्टि मिली, ऐसे टोली मिली, ऐसे सहयोग मिला, ऐसे ये बात पार हो गई चुटकियों में। तो वो जो पूछ रहे थे ना वो बार बार पूछते, दादी कोई विघ्न सुनाओ, कोई बात सुनाओ जो उस समय हुई। तो दादी कहते मुझे कुछ याद नहीं <laughs> है ना, मुझे तो सिर्फ ये याद है कि बाबा के साथ सुख कितना मिला। क्योंकि निश्चय बुद्धि की निशानी क्या होती है, उनकी बुद्धि कभी फंसी ही नहीं है ना। जो निश्चय बुद्धि होता है वो किसे देख रहा है, बाबा को देख रहा है, बाबा से क्या क्या मिला उसे देख रहा है। वो जो विघ्न आया उसको देखने की तो उसको फुर्सत ही नहीं। तो जब उसने देखा ही नहीं तो उसकी मेमोरी में कैसे आएगा, आएगा क्या? कोई मेमोरी में बात नहीं आएगी, कोई ट्रॉमा नहीं आएगा। इसलिए आप सोचो दादियों की अगर आप यज्ञ हिस्ट्री देखें तो दादियों ने कितनी बातों को पार किया, लेकिन दादी की जो मुस्कुराहट थी अंत तक भी कैसे थी, बिल्कुल इनोसेंट, बच्चे जैसे, है ना। जैसे दुनिया में कहते हैं ना अनुभव के साथ वो मुस्कुराहट भी मैली हो जाती, ऐसी नहीं थी, बिल्कुल बच्चों जैसी मुस्कुराहट दादी की थी। क्यों? क्योंकि दादी ने कभी उन बातों को जैसे माइंड ही नहीं किया। ये जो बातें हैं ये सारी साइड सीन्स हैं। जब निश्चय बुद्धि होते हैं ना तो कभी घुटका नहीं खाते। जब घुटका ही नहीं खाएंगे तो चेहरे पर बल कैसे पड़ेंगे, कुछ नहीं होगा, है ना। चेहरा तो ऐसे खुशी से चमकता रहेगा और अंत में भी कल्याण ही कल्याण होगा। अंत में कल्याण तो होना ही है, लेकिन निश्चय बुद्धि क्या होते हैं ना, बीच में घुटका खाते रहते हैं। इसीलिए कहते हैं मंजिल तक तो पहुंच जाएंगे, लेकिन जर्नी कैसी रही वो बहुत इम्पोर्टेंट है। तो बाबा हमें ये बात आज समझाते हैं कि हमें संपूर्ण निश्चय बुद्धि होकर श्रीमत पर बिना डरे बिना हिले कदम बढ़ाते चले जाना है। जो निश्चय बुद्धि होते हैं वो पीछे नहीं हटते, कभी मूंझते नहीं, कभी सेकंड थॉट्स नहीं लेते, है ना। मुझे याद है एक बार एक भाई आए थे, किसी कंपनी के सीईओ थे, तो एक प्रश्न मुझे उन्होंने पूछा कि आप लोग जब सरेंडर हो जाते हैं उसके बाद कभी सेकंड थॉट्स नहीं आते, कभी ऐसा नहीं होता कि लगता है कि पता नहीं इससे भी कुछ और कर सकते थे या, है ना। तो हमने कहा हमारे यहाँ पर सरेंडर होना माना जीते जी मर जाना। <laughs> जब कोई मर जाता है तो उसको पिछला जन्म याद रहता है? कुछ नहीं रहता। तो अगर अगर ऐसा है तो ही सरेंडर है, वरना अगर सेकेंड थॉट्स आ रहे हैं तो कभी सरेंडर हुआ ही नहीं, वो कभी सरेंडर हुआ ही नहीं। अगर इसीलिए तो आज बाबा कहते हैं ना, कई ऐसे बच्चे होते हैं ऑफर मिले तो पुरानी दुनिया में वापस चले जाएं, लेकिन बच्चे को ऐसा नहीं बनना है। पुरानी दुनिया की कोई भी बातें, जब पुरानी दुनिया छोड़ दी तो फिर कैसी भी बात आए, मुझे पुरानी दुनिया की तरफ, चाहे बहुत सुख पुरानी दुनिया से खींचे, चाहे ज्ञान मार्ग में बहुत सारी हमारे पेपर भी आए, लेकिन अगर पुरानी दुनिया में वापस जाने का संकल्प आया तो इसका मतलब ज्ञान का ग भी समझ में नहीं आया है ना, ज्ञान का ग भी समझ में नहीं आया। आप विचार करो, लौकिक मात पिता होते हैं, लौकिक मात पिता मिल गए तो मिल गए ना, उसके बाद क्या सुख नहीं मिला तो छोड़ देंगे क्या उनको? छोड़ देते माँ बाप को? हाँ, ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं लग रहा, आजकल बहुत विघ्न आ रहे हैं, माँ बाप छोड़ देते, नए माँ बाप ले आते हैं। ऐसे करते हैं क्या? नहीं करते ना। तो मात पिता माना मात पिता, मात पिता का एक बार बना पहचान गए, फिर और पीछे मुड़ के नहीं देखते। तो बाबा कहते हैं, लेकिन कई बच्चे ऐसे होते हैं, ज्ञान का ग भी नहीं है, क्यों कह रहा है बाबा मैं आत्मा हूँ, ये मेरा बाबा है, यही नहीं समझ में आया। इसीलिए तो है ना, जब बाबा है तो कोई ऑप्शन थोड़ी है। जब बाबा है तो जो भी है बाबा के साथ, जैसी भी मेरी यात्रा है, है ना, ये तो बुद्धि ऐसी होती है ना मलिन, जो टेम्पररी हद के दुख को देखती है, लेकिन बाबा के साथ मुझे चलना ही है, मुझे अल्टीमेटली उस कल्याण को देखना है जो बाबा के साथ होने वाला है। तो बाबा कहते हैं इन बातों को समझ कर चलना है। मुझे याद है एक माता एक बार सेंटर आई तो मुझे कहती कि मैं बहुत सालों पहले ज्ञान में चलती थी। तो मैंने कहा फिर क्या हुआ? तो कहती मैं उस समय पर सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन करती थी और मैंने चार अटेम्प्ट्स दिए, चारों में नहीं हुआ। मैं सोचती कि मैं बाबा की बनी तो मेरा ज़रूर सिविल सर्विस होना चाहिए, है ना। तो ऐसे कर कर के चार अटेम्प्ट हो गए, चारों नहीं हुए। तो फिर माता पिता ने कहा शादी कर लो, तो शादी कर लिया और ज्ञान छोड़ दिया। तो मैंने उसको कहा अच्छा हुआ ना, फिर बाबा ने आप पर कुछ इन्वेस्ट नहीं किया, क्योंकि वैसे भी <laughs> है ना? वैसे भी जिसके अंदर ये है कि ये मिल जाए तो हम छोड़ दें, ये ना मिले तो हम छोड़ दें, उस पर बाबा भी क्यों इन्वेस्ट करे कुछ, है ना? तो ये भी आप देखो, मनुष्य के अंदर क्या होता है, देखने में ऐसा लगेगा, विचार करो छः वर्ष तक रोज सेंटर आती है, लेकिन अंदर क्या छिपा हुआ है? अंदर ये छिपा हुआ है कि मेरा ये एग्ज़ाम हो जाना चाहिए, है ना? कोई प्राप्ति की इच्छा से आते हैं, कोई लाचारी से आते हैं, अभी ये नहीं है, ये मिल जाए, ये मिल जाए तो हम छोड़ दें। कई ऐसे होते हैं, ये मिल जाए तो छोड़ दें, जिनके बुद्धि में होता है ना, वो ना मिले तो भी छोड़ते हैं, क्योंकि उन्होंने कंडीशन रखी है। वो कोई बाबा को पहचान कर बाबा के नहीं बने हैं, वो तो कंडीशन पे आए हैं ना। तो मिल जाए तो भी छोड़ देते हैं और ना मिले तो भी छोड़ देते हैं। तो बाबा इसलिए कहते हैं कोई लाचारी, कोई इच्छावश हमें बाबा का नहीं बनना है, हमें बाबा को पहचान कर बाबा का बनना है। और जब एक बार बाबा को पहचान लिया कि बाबा सर्वशक्तिवान है, बाबा 21 जन्मों का वर्षा देने वाला है, तो अंत तक बिना हिले डुले बिल्कुल संपूर्ण रूपेण निश्चय बुद्धि होकर बाबा की श्रीमत पर चलना है। तो बाबा कहते हैं किसी मजबूरी वश, किसी लाचारी वश। अब मैं आपको इसमें एक और बात बताती हूँ। कई बार ऐसा होता है कि लाचारी या मजबूरी हमें बाबा के पास लेकर आती है, है ना? ऐसा भी हो सकता है, क्योंकि ड्रामा में कई बातें होती हैं जिस कारण से हम बाबा के पास पहुंचते हैं। तो इसमें कोई बुराई नहीं है कि कोई मजबूरी हुई, कोई लाचारी हुई तो हम बाबा के पास आए। किसके पास जाएंगे? बाप के पास नहीं जाएंगे तो किसके पास जाएंगे? लेकिन जब वो बात सीढ़ी बनी, उसके द्वारा हम आए, लेकिन फिर उस द्वार से आते हुए भी जब हमने पहचान लिया कि मुझे बाबा मिला, तो फिर उस कारण को छोड़ देना है, है ना? फिर हमें बाप का बन कर चलना है, फिर उस मजबूरी लाचारी के भरोसे नहीं रहना है, है ना? कई बार देखो, मुझे एक मुझे एक माता कहती थी कि मैं जब बाबा के पास आई ना, तो मैं घर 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 गृहस्थ की बातों से बहुत परेशान थी, तो मैं बाबा के पास आई। मुझे लगता था कि यहाँ कोई ऐसा मंत्र मिलेगा जो मेरा गृहस्थ सुधर जाएगा, तो मैं बाबा के पास आई। लेकिन जब मैं बाबा के पास आई तो मैंने बाबा को पहचान लिया। फिर मुझे इस बात की परवाह नहीं थी कि गृहस्थ सुधरा या नहीं सुधरा, मुझे इस बात की परवाह थी कि मैं सुधरी या नहीं सुधरी।
तो मेरा बुद्धि योग फिर है ना सब बातों से निकल गया। और हाँ, ये सच है कि गृहस्थ सुधरा, लेकिन वो मेरा ऐसा नहीं है कि मैं उस आधार से या उस अनुभव के कारण मैं बाबा के पास रही। तो ये बात अलग है कि कोई बात, कोई मजबूरी, कोई लाचारी हमें बाबा के पास लेकर आए, लेकिन हम बाबा के बने उस आधार से नहीं, है ना। फिर हम बाबा को पहचान गए तो उन बातों को हमें छोड़ देना है, और अगर नहीं पहचाने तो इसका मतलब हमें ज्ञान का ग भी समझ में नहीं आया है। और फिर बाबा आज हमें कहते हैं, कई ऐसे होते हैं गांव आदि में जहाँ कहेंगे घास काटना पढ़ने से ज़्यादा अच्छा है, है ना, उसमें स्वतंत्र अनुभव करते हैं स्वयं को। ये बहुत अच्छी बात बाबा आज समझा रहे हैं। मैं आपको इसमें एक अनुभव की बात बताती हूँ। एक कन्या है, तो उसने मुझे कुछ दिन पहले फ़ोन किया और मुझे कहती कि जीवन में बहुत सारी बातें आ गई हैं दीदी, है ना, कन्या जीवन है लेकिन बहुत बातें आ गई हैं, है ना, मनुष्यों ने भी धोखा दे दिया और कई प्रकार से जो नौकरी आदि में भी बहुत समस्याएं हैं, बहुत मुश्किल से खाने पीने का अरेंजमेंट होता है और बहुत मजबूरी लाचारी में चल रहे हैं। फिर कहती मेरा मन ना पूरा ख़राब हो चुका है, बुद्धि काम नहीं कर रही है, ज्ञान भी मैं सुनती हूँ, तो मैं सोच रही हूँ कुछ दिन आपके पास आ जाऊँ और बाबा के घर में रहूँ तीन चार दिन और मैं रिलैक्स हो जाऊँ। तो मैंने कहा आप तो कन्या हो, तीन चार दिन क्यों, आप अपने जीवन के बारे में सोचो कि आप बाबा का बनो। तो मुझे कहती नहीं नहीं दीदी मैं वो नहीं कर सकती। तो मैंने कहा क्यों? तो कहती मुझे ना फ्रीडम बहुत पसंद है, है ना, मुझे, मैं ऐसे बंधन में नहीं रह सकती, सेंटर पे बहुत बंधन होता है। तो मैंने कहा मेरे हिसाब से जहाँ से मैं देख रही हूँ आपकी फ्रीडम तो बहुत मिजरेबल है। <laughs> इतनी बुरी हालत तो हमारे सेंटरों पे भी नहीं होती है ना, आपको क्या क्या ऐसा सुख मिल रहा है, है ना। तो कहती नहीं मुझे ना दीदी ये है कि कोई मुझे ऐसे उठा ना दे साढ़े तीन बजे रोज़, मेरा मन करे तो मैं उठूँ, मेरा मन करे तो ना उठूँ, है ना, मेरा मन करे तो मुरली सात बजे पढ़ूँ, मेरा मन करे तो नौ बजे पढ़ूँ, तो मुझे अपने मन से चलना बहुत अच्छा लगता है। तो मैंने कहा कि ये तो ऐसा हो गया ना कि मैं दुखी रहूँ, परेशान रहूँ, लाचार रहूँ, लेकिन ये जो फैंसी आइडिया है कि मैं स्वतंत्र हूँ, इसके साथ रहूँ, लेकिन जहाँ पर देखने में बंधन है, लेकिन क्या है बाबा के घर में देखो बंधन क्या है? डिसिप्लिन का बंधन है, और तो कोई बंधन नहीं है। लेकिन उसके साथ कितना अतीन्द्रिय सुख है, पवित्रता का वायुमंडल है, हर प्रकार से सेफ्टी है, है ना। दुनिया में तो आप देखो विकारों के बिना कोई आपको घर में रहने भी ना दे, लेकिन बाबा के घर में क्या है, विकारों की कोई बात नहीं, पूरी परमिशन है पवित्र रहने की, हर प्रकार से बाबा की हर मर्यादा को पालन करने की। तो इतना सुनने के बाद भी कहती नहीं नहीं दीदी मेरे को फ्रीडम बहुत पसंद है। <laughs> तो क्या है कि कई बार हम हद की और बेहद की ये बातें नहीं समझ पाते कि हद का बंद, हद की फ्रीडम हमें बेहद की फ्रीडम से वंचित कर रही है। बाबा कहते हैं आज अगर शिव बाबा के स्नेह के बंधन में बंधे, शिव बाबा के कायदों के बंधन में बंधे, शिव बाबा की श्रीमत के बंधन में बंधे, तो हम 21 जन्मों तक पूरे स्वतंत्र हो जाएंगे। और अगर आज हद की फ्रीडम ढूंढेंगे ना, तो 21 जन्मों तक हम क्या करेंगे, अनपढ़े पढ़े के आगे भरी ढोएंगे, वहाँ नौकरी करेंगे, है ना। तो बाबा कहते हैं वहाँ पर फिर दास दासी बनेंगे, वो नौकर बनकर रहेंगे। लेकिन आज अगर पूरा बाबा के बंधन में बंधे तो 21 जन्मों तक स्वतंत्र होंगे। लेकिन कई होते हैं जिनको ये हद और बेहद की बात समझ में नहीं आती, वो हद की फ्रीडम को ज़्यादा वैल्यू देते हैं और सदा काल का बंधन उनको चलता है, क्योंकि बुद्धि विशाल नहीं होती ना, बुद्धि विशाल नहीं होती तो ये देख नहीं पाते कि आज जिस बात को हम फ्रीडम कह रहे हैं वो तो दुख है ही है, आज भी दुख है और कल भी दुख देखेंगे, है ना। लेकिन बाबा का बनने की अक्ल नहीं होती या पढ़ने की अक्ल नहीं होती। पढ़ना माना भी ज्ञान योग धारणा सेवा, चारों बातों में जैसे बाबा को टीचर जानकर, सतगुरु जानकर, बाबा की हर श्रीमत को फरमान के रूप में पालन करना कि एक भी बात मेरी श्रीमत के विरुद्ध ना हो। तो बाबा कहते हैं इस प्रकार से बंधन और स्वतंत्रता को मनुष्य आत्मा समझती नहीं है। दुनिया में भी आप देखना, बच्चे होते हैं ना, स्कूल में पढ़ रहे होते हैं, कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं, उस समय पर उनको प्रलोभन आ जाता है, कोई नौकरी ऑफर हो जाती है, तो क्या करते हैं, पढ़ाई छोड़कर नौकरी करने लगते हैं। उनको उस समय वो पैसा अट्रैक्ट करता है, लेकिन 10 साल के बाद पछताते हैं कि हमने तो अपनी डिग्री कंप्लीट नहीं की, हमने एजुकेशन कंप्लीट नहीं की। तो क्यों? क्योंकि उस समय हद में फंस गए, लॉन्ग टर्म नहीं देखा। जो आत्माएं देह अभिमान में रहती है ना, तो लॉन्ग टर्म को नहीं देख पाती, फिर हद में फंस के लॉन्ग टर्म का नुकसान कर लेते हैं। तो बाबा ये बातें भी हमें अटेंशन में खिंचवाते हैं।
अच्छा, ओम शांति।